जय किसान साथियों, doctor Puneet Sisodia YouTube channel में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ब्लैक रॉट बीमारी के बारे में। ये जो बीमारी होती है काफ़ी ज़्यादा भयंकर होती है। हमारी फसल में आने के बाद हमारी फसल को सत्तर से अस्सी परसेंट तक डैमेज कर देती है, यदि हम इसकी शुरुआत में पहचान करके रोकथाम नहीं कर पाते हैं तो। इस बीमारी का जो आने का कारण होता है वो बैक्टीरिया होता है, यानी कि ये बैक्टीरिया जनक बीमारी होती है। ये जो सबसे ज़्यादा आती है हमारी बंद गोभी, फूल गोभी, ब्रोकोली, केल, कोलरबी आदि फसलों में सबसे ज़्यादा लगती है, यानी कि ये जो फसल होती है इस बीमारी के लिए मोस्ट सस्पेक्टेबल क्रॉप होती हैं। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि इसकी पहचान कैसे करें, कैसे इसकी रोकथाम करें, इसके आने का क्या क्या कारण होता है, कौन कौन से प्रिकॉशंस हमें रखने चाहिए, साथ ही जो बेस्ट फंजीसाइड या बैक्टीरियासाइड है इसकी रोकथाम के लिए वो भी आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो वीडियो काफ़ी अच्छा होने वाला है, पूरा आप जरूर देखिएगा। उससे पहले जैसा कि आप जानते हैं, हम जो भी जानकारी आपको इस चैनल पर प्रोवाइड कराते हैं उससे उससे पहले उसके बारे में गहरी रिसर्च करते हैं, रिसर्च के बाद ट्रायल्स करते हैं, रिसर्च और ट्रायल्स के बेसिस पे जो हमें अनुभव प्राप्त होते हैं उन्हें हम आपके साथ साझा करते हैं। यानी कि हम जो भी जानकारी आपको इस चैनल पर प्रोवाइड कराते हैं वो हंड्रेड परसेंट सटीक और सच्ची होती हैं, आप उन पर बिल्कुल भरोसा कर सकते हैं। तो चलिए हम चलते हैं अपने टॉपिक ब्लैक रॉट पर। ब्लैक रॉट की यदि हम पहचान की बात करें तो इसके जो सिम्टम्स हैं वो जो हमारी पुरानी पत्ती होती है क्रॉप की उस पर दिखाई देती है, यानी कि वी शेप में वो येलो कलर की होने लगती हैं और धीरे धीरे और पूरी पत्तियों पर ये सिम्टम दिखाई देने लगते हैं, यानी कि सिराओं से वो येलो कलर की पत्तियां होने लगती हैं। धीरे धीरे पूरी पत्ती पहले पड़ के सूख जाती है और आप बाद में देखेंगे जो पत्तियों की सिराएँ होती हैं, जो वेन्स होती हैं, वो भी ब्लैक हो जाती हैं, यानी कि काली पड़ जाती हैं, इसलिए हम इसे ब्लैक रॉट कहते हैं। और बाद में ये हमारे पूरे के पूरे जो प्लांट को डैमेज कर देता है, येलो कर देता है। जो उसका हेड होता है, फूल गोभी हो या बंद गोभी, वो भी येलो कलर का होके यानी कि ब्राउन कलर का होके उसमें भी रोटिंग होने लगती है, वो भी सड़ जाता है, यानी कि ख़राब हो जाता है। तो इस तरीके से हमारी पूरी फसल को नष्ट कर देता है। ये इसमें जो एक बैक्टीरिया होता है, बैक्टीरिया के कारण ये हमारी फसलों में आता है। बैक्टीरिया क्या करता है, वो सिराओं के माध्यम से हमारी पत्तियों के अंदर एंटर कर देता है। जो पत्तियों की सिराएँ होती हैं उसके माध्यम से पत्तियों के अंदर घुसता है और पूरे के पूरे प्लांट में फैल जाता है, जिससे पूरा का प्लांट हमारा डैमेज हो जाता है। यदि आपको ये सिम्टम्स किसी भी प्लांट में दिखाई देता है तो पूरे के पूरे प्लांट को जड़ समेत निकालिए, क्योंकि यदि आप ऊपर से काट देते हैं तो बैक्टीरिया जो हमारे पूरे प्लांट में फैल गया है तो वो जड़ों में भी तक भी पहुंच जाता है। तो जड़ों में हमारी खेत में पड़ा रहेगा एक से दो साल तक यदि आप ऊपर से काट कर निकाल देंगे, जिससे वो हम दोबारा क्रॉप लगाएंगे उसमें भी उस बैक्टीरिया के आने के चांस बढ़ जाते हैं। इसलिए उसको जड़ से उखाड़िए, जड़ समेत प्लांट को निकाल कर खेत से बाहर कहीं दबा दीजिए जिसमें भी ये प्लांट में ये सिम्टम्स आपको दिखे शुरुआत में। तो इसलिए ये ज़रूरी होता है कि जिस भी प्लांट में है उसका कोई भी पार्ट आपके फील्ड में पड़ा ना रहे, वरना वो बैक्टीरिया वहीं पर जीवित रहेगा कई सालों तक, जिससे आने वाले समय में भी ये समस्या आपको अपने खेत में देखने को मिल सकती है।
अब इसके हम जानते हैं कि इसके आने का क्या क्या कारण होता है। एक तो ये हमारे सीड से आ सकता है, यानी कि हम किसी भी ऐसी कंपनी का बीज लाकर बो देते हैं जिसमें रोग पहले से है, तो उस सीड से भी ये हमारी फसलों में बीमारी फैल सकती है। इसलिए हम जो भी सीड लाते हैं उसको हॉट वाटर ट्रीटेड करना चाहिए। हॉट वाटर ट्रीटेड का मतलब है गर्म पानी में हमें उसको डालकर और उसको ट्रीट करना होता है। उसके लिए पचास डिग्री सेल्सियस तक हमें पानी को उबालना होता है। उसके बाद जो भी हम बीज लाएं उसको डालना डालकर उसमें दस पंद्रह मिनट के लिए छोड़ देना होता है। इससे जो भी उसका रोगजनक होता है बीज के अंदर वो ख़त्म हो जाता है, जिससे वो बीमारी बीज से आने के जो चांस है वो काफ़ी हद तक कम हो जाते हैं। लेकिन आप इस जो हॉट वाटर ट्रीटेड ट्रीटमेंट है आप इसको घर पर ट्राई ना करें, क्योंकि ये एक्सपर्ट की निगरानी में किया जाता है। क्योंकि यदि आप पानी का टेम्परेचर ज़्यादा कर देते हैं तो और उसके बाद उस सीड को उसमें डालते हैं तो सीड को क्षति पहुंच सकती है, सीड को नुकसान पहुंच सकता है, जिससे जर्मिनेशन में प्रॉब्लम आ सकती है या सीड का जर्मिनेशन नहीं आएगा। तो इसलिए आप घर पर ट्राई ना करें, आप कोशिश करें अच्छी कंपनी का अच्छी क्वालिटी का बीज मार्केट से परचेज करें। उसके बाद जिस भी खेत में ये समस्या है उसमें यदि आपकी लेबर या आप किसी भी औजार से काम कर रहे हैं, उसके बाद यदि दूसरे खेत में जा रहे हैं तो सबको डिसइंफेक्टेड औजारों को अच्छे से कर लें। साथ में लेबर से कहें कि अच्छे से अपने पैरों को, हाथों को धो लें ताकि उस खेत की मिट्टी दूसरे खेत में ना जाए। अगर ऐसा होता है उस खेत की मिट्टी दूसरे खेत में जाती है तो बैक्टीरिया का आपका ट्रांसफ़र हो जाता है और दूसरे खेत में भी वो समस्या आपकी पनप सकती है। उसके बाद जो फसल में वाटर का मैनेजमेंट है वो हमें काफ़ी अच्छे से रखना चाहिए। फसल में ज़्यादा जल भराव ना होने दें, ज़्यादा नमी ना होने दें और ज़्यादा मिट्टी को ना ज़्यादा ड्राई होने दें, यानी कि पानी को मेंटेन रखें, नमी को, मॉइस्चर को मेंटेन रखें। हम किसी भी फसल में यदि पानी को मेंटेन रखते हैं, पानी ना ज़्यादा होने देते हैं ना ही सॉइल में ज़्यादा ड्राई होने देते हैं, तो उससे हम किसी भी फसल में बीमारियों को सत्तर से अस्सी परसेंट तक कंट्रोल कर सकते हैं। तो ये केवल वाटर के मैनेजमेंट पर काफ़ी ज़्यादा बीमारियां डिपेंड होती हैं, इसलिए पानी का मैनेजमेंट आप अच्छे से करिएगा। उसके बाद यदि हम केमिकल कंट्रोल की बात करें तो केमिकल कंट्रोल में आप स्ट्रेप्टोसाइक्लिन का स्प्रे कर सकते हैं। अठारह ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से हमें स्प्रे देना होता है, तो बहुत ही अच्छा बैक्टीरिया साइड है जो इस रोग को आसानी से कंट्रोल कर लेता है। उसके बाद दूसरा है जिसका केमिकल नाम है कासुगामाइसिन थ्री परसेंट, जो ब्रांड नेम से आता है कासु बी के नाम से, आप उसका भी स्प्रे कर सकते हैं। साढ़े तीन सौ से चार सौ एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से स्प्रे करते हैं तो भी ये बीमारी कंट्रोल हो जाती है। आप ध्यान रखें जब भी पहला स्प्रे करें, पहले स्प्रे के सात से दस दिन बाद आपको दूसरा स्प्रे करना है, कम से कम दो स्प्रे अपनी क्रॉप पर करने हैं। उसके साथ साथ जो मैंने आपको केमिकल बताए, यदि आपको लोकल मार्केट में नहीं मिलते हैं तो आप इनको ऑनलाइन भी घर बैठे मंगा सकते हैं। उसके लिए मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप वहां जाके ऑनलाइन परचेज कर सकते हैं। किसान भाइयों, यदि जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अच्छी नहीं लगी तो डिसलाइक कीजिएगा। लाइक या डिसलाइक कुछ ना कुछ करके ज़रूर जाइएगा। उसके साथ साथ अधिक किसानों के साथ इस वीडियो को शेयर करिएगा ताकि उन्हें भी ये जानकारी पहुंच सके। और यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए। फिर मिलूंगा आपको एक और नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिएगा। धन्यवाद।